Hungry Spirits channel में आपका स्वागत है दोस्तों। ऐसा लगता है कि comedian kapil sharma को वाकई ही किसी की नजर लग गई है। पहले उनका झगड़ा सुनील ग्रोवर के साथ हुआ था। The kapil sharma show की टीम बिखर गई, टीआरपी अर्श से फर्श पर आ गई। तिनका तिनका जोड़कर जब फिर से टीम खड़ी हुई तो kapil sharma की तबीयत को नजर लग गई, उनका स्वास्थ्य गिर गया और बड़े-बड़े सितारों के साथ प्लान्ड शूट उनको कैंसिल करना पड़ा। और अब show के दो अहम सदस्यों के बीच में तनातनी हो गई है। उन दो सदस्यों के नाम मैं बताऊंगी, पर उससे पहले आप हमारा चैनल Hungry Spirits subscribe कीजिए दोस्तों। आप जो वीडियो देख रहे हैं उसके नीचे रेड बटन दबाकर चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। The kapil sharma show में काफी दिनों से दो लोगों की बात होती रही, उनके झगड़े की बात होती रही। वो लोग थे Kapil और सुनील ग्रोवर। काफी महीनों से उन्हीं का विवाद इंटरनेट पे छाया रहा, पर इस बार जिन दो लोगों की बात हो रही है वो Kapil और सुनील नहीं हैं, वो है भारती सिंह और Kiku Sharda। भारती सिंह जो कि जुम्मा जुम्मा अभी महीना पहले ही show में आई हैं और Kiku Sharda जो show में शुरू से ही जुड़े हुए हैं, उनके बीच में एक कोल्ड वार शुरू हो गई है। इस कोल्ड वार की शुरुआत comedy सर्कस से हुई थी दोस्तों, जहां पर Kiku और भारती एक साथ परफॉर्म करते थे। लेकिन भारती के साथ हुए विवाद के बाद Kiku ने comedy सर्कस छोड़ दिया। फिर दोनों ने दोबारा कभी साथ में काम नहीं किया। यहां पर गौरतलब है कि जब सुनील से झगड़े के बाद सब Kapil का साथ छोड़ गए थे, तब भी Kiku kapil sharma के साथ थे। लेकिन अब भारती की एंट्री से माहौल में तनातनी है। दिलचस्प बात यह भी है कि पिछले दिनों भारती खुद show में अपने रोल और पंच लाइंस को लेकर खुश नहीं थी। खबर आई थी कि पहले ही दिन की शूटिंग के दौरान वो नाराज हो गई थी। हालांकि बाद में सब ठीक बताया गया। kapil sharma की तबीयत इन दिनों खराब है, इस वजह से show के दो एपिसोड्स की शूटिंग भी नहीं हो सकी। बताया जाता है कि Kapil show के बुरे दिनों को देखकर डिप्रेशन का शिकार हो गए हैं। दोस्तों, उम्मीद यही है कि Kapil जल्द ही स्वस्थ हो जाएंगे और अपनी टीम के साथ मिलकर दर्शकों का डिप्रेशन कम करेंगे। इस बीच तनातनी और कोल्ड वार जैसी खबरों को भारती सिंह और Kiku Sharda ने खारिज किया है, लेकिन जैसे हालात हैं कहा नहीं जा सकता, क्योंकि अगर धुआं है तो आग तो होगी ही ना दोस्तों। उम्मीद करते हैं आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया है तो इसको शेयर कीजिए और kapil sharma के show के लिए दुआ कीजिए ताकि हम फिर से हंसता खेलता The kapil sharma show देख पाएं। Thank you so much.